हेलो एवरीवन, हम करने जा रहे हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। लेसन का नाम है On the Face of It. First question कह रहा है मिस्टर लैम जो थे वो हनी यानी शहद से क्या बनाया करते थे? टॉफ़ी बनाया करते थे। कह रहा है डेरी और मिस्टर लैम किस चीज़ के शिकार थे, विक्टिम थे? तो देखो दोनों ही शारीरिक रूप से असक्षम थे, उनमें शारीरिक रूप से कमी थी। ये बात उन दोनों के बीच कॉमन थी। इसी पर एक आगे भी क्वेश्चन आएगा कि वे दोनों शारीरिक रूप से असक्षम थे, यही बात उन दोनों को जोड़ती है, यानी ये दोनों इस चीज़ के पीड़ित थे। कह रहे अगर डेरी वापस नहीं जाता तो वो किस बात से डर रहा था कि अगर मैं वापस नहीं जाऊंगा तो क्या हो जाएगा? तो ये डर रहा था कि अगर अब मैं वापस नहीं गया ना तो मैं संसार में, दुनिया में कहीं भी नहीं जा पाऊंगा, never go anywhere in the world again. कह रहे मिस्टर लैम कौन थे? देखो वो यंग मैन तो नहीं थे, ना ही वो बीच की उम्र के थे, मिडिल एज के भी नहीं थे, वो तो ओल्ड थे, ओल्ड मैन थे वो। Why does Derry begin to weep in the end? देखो अंत में डेरी क्यों रोने लग जाता है? तो उसने देखा था कि मिस्टर लैम जो है वो ऊपर से गिर गए थे, इसमें लिखा हुआ मिस्टर लैम वाज डेड, इस वजह से डेरी रोने लग जाता है। कह रहा है जो डेरी था जिसका चेहरा जला हुआ था वो अपनी माँ के साथ यानी अपने परिवार के साथ वहाँ पर जिस भी जगह की ये बात है तीन महीने से रह रहा था। उस घर में वो तीन महीनों से रह रहे थे डेरी और उसकी माँ। डेरी घुसा था, एंटर किया था मिस्टर लैम के एप्पल गार्डन में, वो घुसा था कैसे बाई कैसे? तो एक दीवार पर चढ़ के। देखो वो विंडो से होके नहीं गया था, ना ही वो खुले गेट से गया था, वो तो दीवार के ऊपर से चढ़ के गया था, climb over the wall. What did Mister Lamb tell about himself? Mister Lamb ने डेरी को अपने बारे में क्या बताया था? तो एक बात तो ये बताई थी कि मेरी जो टांग है ना, लेग है, वो लोहे टिन की बनी हुई है, टिन की बनी हुई है। दूसरी कि मैं अभी भी खुश रहता हूँ। तीसरी उसने कहा था कि जो बच्चे हैं, चिल्ड्रन हैं, वो मुझे चिढ़ाते हैं, टीज़ करते हैं, मैं इस बात का बुरा नहीं मानता। ये तीन बातें बताई थी। नेक्स्ट, डेरी किस बात से पीड़ित था? तो डेरी जो है वो हीन भावना से पीड़ित था, यानी इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स से पीड़ित था, क्योंकि उसका चेहरा जला हुआ था। मिस्टर लैम गार्डन में क्या उगाते थे? तो डेफिनेट सी बात है, एप्पल का गार्डन था तो एप्पल उगाते थे। कह रहा है मिस्टर लैम जो है वो सेब कैसे उठाते थे, यानी कैसे वो सेब कैसे इकट्ठे करते थे? तो वो क्या करते थे, एक लैडर यानी सीढ़ी ले लेते थे और एक लाठी ले लेते थे, स्टिक, इनकी मदद से वो सेब इकट्ठे करते थे।
मिस्टर लैम एप्पल का इस्तेमाल यानी यूज़ कैसे करते थे, क्या करते थे उन एप्पल का? तो वो उन एप्पल की मदद से जेली बनाया करते थे, जेली। कह रहा है कौन सी ऐसी बात है व्हाट जो खींचती है, ड्रॉ करती है डेरी को लैम की ओर, मिस्टर लैम की ओर, कौन सी बात की वजह से डेरी मिस्टर लैम की ओर खींचा चला आया? तो कई बातें थी। नंबर वन तो वो दिखने में बड़ा ही आकर्षक लग रहा था, मतलब ऐसा लग रहा था बड़ा प्यारा इंसान था। दूसरा, वो खुद भी दुख में था, his grief, उसका दुख था। और तीसरा, वो ज़िंदगी के प्रति बहुत पॉजिटिव रहता था, दुखों के बावजूद भी खुश रहता था। तो ये सभी बातें डेरी को मिस्टर लैम की तरफ खींच के लाई। नेक्स्ट है कि जो डेरी है, हमने अभी ये देखा था कि वो इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स का मतलब होता है हीन भावना। हीन भावना का मतलब होता है खुद को दूसरों से कम समझना, इसको इंग्लिश में बोलते हैं इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स। इससे पीड़ित था। कह रहा है क्यों, क्यों वो इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स से पीड़ित था? Because of his burnt face, अपने जले हुए चेहरे के कारण। डेरी जो है वो अकेला रहना चाहता था, ठीक है ना, अकेला लाइक करता था, अकेला रहना। क्यों? नंबर वन बात तो उसका चेहरा जला हुआ था। नंबर दो बात कि जो पीपल थे, लोग थे, वो जो उस पर कमेंट करते थे, टिप्पणियां करते थे, उसको वो सहन नहीं कर पाता था। और नंबर तीन, वो इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स यानी हीन भावना से ग्रसित था। इन तीनों बातों की वजह से वो अकेला रहना चाहता था। ये क्वेश्चन फिर से आ गया कि डेरी और उसकी माँ वहाँ पर कितने महीनों से रह रहे थे, तो वो तीन महीनों से रह रहे थे। डेरी का चेहरा जला था एसिड, तेज़ाब की वजह से। कह रहा है मिस्टर लैम्ब का किस प्रकार का गार्डन था? क्या वो चेरी का? नहीं। प्लम का? नहीं। पीच आड़ू का? नहीं। एप्पल का गार्डन था। नेक्स्ट कह रहा है कौन सी ऐसी बात है व्हाट जो जोड़ती है, यूनाइट करती है लैम को और डेरी को? डेरी और मिस्टर लैम को कौन सी एक बात जोड़ती है? तो वो है कि दोनों शारीरिक रूप से असक्षम थे, फिजिकल रूप से इम्पेयरमेंट थे। एक की टांग नकली थी, एक का चेहरा खराब था, तो शरीर में गड़बड़ थी, ये बात उनको जोड़ती थी। मिस्टर लैम ने डेरी की हेल्प क्यों की थी? उनका कोई स्वार्थ नहीं था। बिकॉज क्योंकि वो जो है ना चाहते थे कि डेरी जो है ना वो चेंज हो जाए और अपना जो व्यू है, अपना जो नज़रिया, दृष्टिकोण, सोच है ज़िंदगी के प्रति वो बदल ले। मिस्टर लैम कौन थे? यंग मैन नहीं थे वो, मिडिल एज मैन भी नहीं थे, वो एक ओल्ड मैन थे और एक लेम मैन यानी एक लंगड़े व्यक्ति भी थे। That is all for today's lesson. Thank you for watching.